पाही लेंगे जी हां पाही लेंगे आखिर मंजिल राहों की महताज नहीं और साथ हो उमीदों का तो कल वही होगा जो आज नहीं नमस्कार सच्रियकाल आदाब and a very warm good evening to all the beautiful ladies and gentlemen मैं हूँ आपकी हो स्वाती और ETV के इस खास कारिक्रम में मैं आप सब का तहे दिल से स्वागत कर दी हूँ ये जाबास पुलिस ही तो है जो दिन रात हमारी सुरक्षा में कारिरत रहती है तब ही हम हमारे घरों में कारिस थलों में बेखौफ बेफिक्र काम करते हैं और आराम करते हैं कुल मिला के देश की अंतरिक सुरक्षा की सारी जिम्मेदारी पुलिस के मजबूत कंदों पर ही तो है तो पुलिस जब हमारे लिए इतना कुछ करती है, हमारे समाज के लिए इतना कुछ करती है तो हमारा भी फर्द बनता है कि हम उनके लिए कुछ करें उन्हें सम्मानित करें, मोटिवेट करें इसी नेक नियत के साथ ETV ने एक शुरुआत की है ETV MP Police Awards मैं चाहूंगी सबसे पहले ये जो नाम है इसके लिए जरा जोरदार तालिया हो जाएं चलिए इस भव्य समारों की शिरुवात करते हैं और आप सब का तहे दिल से फिर से एक बार स्वागत करते हैं एटीवे के समाजिक सारोकार हम से जो एक दूसरी को हम लोगों को सबको जोड़ा है वो नाम मैं चाहूंगी हमारे सारे स्पॉंसर के लिए भी एक बार ज़रा जोरदार तालिया हो जाएं तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे शाम की और और सबसे पहले मैं एटीवे एंपी चैनल के चीफ गरो मिस्टर अजेद रपाटी जी को स्टीच पर आमंतरित करती हूं और उनसे गुजारिश करती हूं पर वेलकम एडरिस और शेयर फ्यू वर्ट विट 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 जाओंगी जरा जोरदार तालिया हो जान के लिए नमस्कार गुड इवनिंग बहुत बहुत स्वागत आज हम लोग एटीवी परिवार हर्शित होने के साथ गौरवानवित महसूस कर रहा है क्योंकि आज हम जिनका सम्मान करने जा रहे हैं वो हिंदुस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया की सबसे अच्छी पुलिस हमारे साथ है और आज हमें उनका सम्मान करने जा रहे हैं, इसलिए आज हमें हर्शित होने के साथ साथ गौरो हो रहा है, गर्व हो रहा है कि ETV परिवार एक ऐसा कारकम कर रहा है, जो साथ हिंदुस्तान में और कोई मीडिया नहीं करता है, तो हम सबका स्वागत करते हैं, उन सबसे पहले म में करता हूं सवागत, मध्यप्रदेश के ही नहीं बलकि हिंदुस्तान के दिगज राजनेताओं में सामिल, बरिश नेता और मध्यप्रदेश के ग्रह मंतरी और गाओं के रिस्ते से मेरे दादा जी, मानिय बावुलाल जी गौर का मैं बहुत-बहुत सवागत करता हूं, उनका इसने उनका आशिरबाद जिस तरह से हम लोगों को मिलता है वो साइद लगातार बना रहेगा मद्यप्रदेश के पुलिस महानिदेशक मानि नंदन दुबे जी हमारे साथ हैं मैं उन सब का स्वाकत करता हूँ और साथ ही मैं यहां पर हमारे तमाम जो स्पॉंसर्थ हैं तमाम प्रायोजक हैं उन सबी का स्वाकत करता हूँ हमारे पुर्शुतम अगरवाल जी हमारे साथ हैं मैं बहुत बहुत तहजल से स्वाकत करता हूँ उन्होंने जिस तरह से आज नाम कमाया है, मत्रदेश का नाम रोशन किया है, उनका मैं बहुत तहजल से स्वाकत करता हूँ, हमारे मिनी राज मोदी जी हमारे साथ हैं, मानी दिली गुपता जी हमारे साथ हैं, मैं दोनों युवार एडवेंज जो हैं, उन लोगोंने जिस तर सुचिल जी का स्वागत करना भूल गया था बहुत बहुत स्वागत सुचिल जी आपको और निश्चित रूप से आज का ये जो कारक्रम है हमारे लिए इसलिए गौर्बान भी तैसके पहले हमने 36 गड़ में इस तरह का कारक्रम किया और एक नई स्रिंखला शुरू की आपको तो तमाम सुरक्षा बल हमारे लगे हुगे उनके भी एक हम लोग प्लान कर रहे हैं कि कैसे जो काम करते हैं उनको कैसे सम्मानित किया जाए उनका कोई रास्ता हम लोग खोज रहे हैं और निश्चित रूप से इस पूरे मामले में एक इस स्वागत की कड़ी में एक नाम छ करता हूं और साथ ही ये थैंक्स बोलता हूं को की बहुत कम समय में काफी कम समय था उनको लाना उनको उनका पूरी के पूरी जूरी बनना जूरी के बात उस पर से छाटना नाम और उस छाटने के साथ उन्होंने समय पर हमको उपलब्द कराया और उसके साथ में एटीबी क में पुलिस के मेंबर्स बन गए थे और लगातार हर मेंबर का एक प्रोफाइल तयार किया वो निश्ची तुरूप से स्वागत की यह गए कदम है मैं एक बार फिर तहे दिल से आप सब का स्वागत करता हूं और यह बहुत सुनहरी स्थाम के साथ और निश्ची तुरूप से यह शाम एक अभश्मनी शाम बन जाए क्योंकि सायद ऐसा प्रोगाम भोपाल में भी इसके पहले नहीं हुआ कि जब कोई मीडिया हाउस उन पुलिस कर्मियों का सम्मान करता है जो 24 घंटे हमारी सुरक्षा करते हैं मैं एक बार फिर उन पुलिस कर्मियों को नमन करता हूँ, पढाम करता हूँ, उनका स्वाकत करता हूँ, थैंक्यू थैंक्यू सो वड़ी मज़ सर्म Mr. पुरुशोत्तम अगरवाल, Chairman अगरवाल Group कोईले के वैपारी हैं, लेकिन सफेध हैं सिर्फ देश में ही नहीं, बलकि विदेशों तक कारोबार अपना पहुचा चुके हैं कोईला बाजार में ही आग नहीं लगाई, रियल स्टीट में भी नाम कमाया है इस कामियाबी के वज़े से बाजार कहता है, पुरुशत्तम को वो हाथ मिले हैं, जो पत्थर को भी सोना बना देता है यह उनकी जिन्दगी का एक हिस्सा है, दूसरा पुस्तकों को चुनोती देता है क्योंकि अगरवाल, जिंदगी, में जितनी भी खामिया देखी हैं उन्होंने, उन खामियो को निकालते हुए, उन्होंने एक नया सलीबस हम लोगों के सामने प्रिजन किया है और वो सिलेबस सिर्फ और सिर्फ इंदोर में ही नहीं, सारे देश में प्रदेश में जाना जा रहा है So with respect, I would like to call on a stage Mr. Prashotam Agarwal to say some few words Please sir, come on the stage मैं चाहूंगी जूर्दार तालियों के साथ का स्वागत किया जाए Hello, Namaskar सबसे पहले मैं यहां ग्रेम मंत्री बावलाल जी गोड का अभिनन्दन करता हूं दूसरा उपस्तित, पुलिस के जवान जिनको अवाड दिया जाना है और जो पुलिस के अधिकारी यहां हैं, मैं उनका सम्मान करते हुए, उनका अभिनन्दन करता हूं और विशेश तोर से ETV का साधुवाद देता हूं, जिनोंने इस देश में एक ऐसी नई पहल सुरूकी है जो कि एक बहुती नई और नई दिशा देने वाली बहुश में साभित होने वाली है मैं बागी साली हूं कि इसमें के रायपूर के प्रोजेक्ट में भी मैं उपस्ती था और वहां भी मेरा उसमें थोड़ा सा योगदान रहा है और चुकि मैं ट्रांसफोर्ट लाइन से फंदरा साल की उमर से मैंने अपना केरियर सुरू किया है मैं पुलिस वालों से बहुत ज़्यादा सुरू से कनेक्टिविटी रही है मेरी और मैं ये मानता आया हूं कि दुनिया में उंगलियां किसी पे उठा दो किसी को भरस्ट कह दो, किसी को बदनाम कर दो एक आज कल एक सगल हो गया है किसी के बारे में कुछ भी बयान दे देना, कुछ भी कह देना लेकिन मैं ये मानता हूं भरस्टाचार हमेशा उपर से नीचे की तरफ जाता है जैसे पानी डहलान की तरफ जाता है उसी तरह कभी भी ऐसा नहीं होता कि बरस्टाचार नीचे से शुरूओ के उपर जाता हो अगर हमें बरस्टाचार की बाते बंद करना हो इस देश को बरस्टाचार से मुख करना हो तो हमें सबसे पहले उपर से बरस्टाचार को खतम करना होगा जब उपर से बरस्टाचार खतम होगा तो नीचे अपना भी खतम हो जाएगा दूसरा गालियां देना बहुत आसान है किसी को कुछ भी ब्लेम लगा देना बहुत आसान है लेकिन साथ में ये भी देखना होगा कि आज हम देश की सुरक्षा के लिए तो बॉर्डर पे हमारे मिलिट्री के जवान सुरक्षा करते हैं लेकिन सहरों में, गाउं में हमारे हर कदम पर हमारी सुरक्षा पुलीस ही करते हैं कि मैं ये सुरू से मानता हूँ एक वर्दी की इज़ट होनी चाहिए व्यक्ती उसके अंदर कौन हो, क्या है, कैसा है वो बाद की बाद आती है मैंने हमेशा वर्दी की इजट की है और वर्दी की इजट इसलिए करना जुरूरी है अगर हम वर्दी की इजट नहीं करेंगे तो हम इस देश में खुद भी सुरक्षित नहीं रह सकते आज हर कदम पर हमें कोई भी बात हो तुरंट पुलीस याद आती है तो पुलीस याद आती है तो पुलीस का जो एक कर्म है जो काम है जैसे अभी जहन साब ने बताया कि इनकी ने कोई छुटी होती है ने कोई दे होता है ने नाइट होती है Around the clock के लोग काम करते है एसी स्थिति में मैं चाहूंगा आज जो पुलीस वालों का सम्मान होना है और जो पुलीस वाले अधिकारी हैं कि इस वात को एक नई पहल के साथ, एक नई दिशा के साथ, ए टीवी के साथ जुड़कर इस मुकाम को आगे तक बढ़ाएंगे. धन्यवाद जाहिएं. Thank you so very much sir. अब मैं स्टीच पे वित रिस्पेक्ट आमंतरित करना चाहूंगी, Home Minister of MP, श्रीबाबुलाल गौट. प्लीस sir, come on the stage. जोर्दार तालिया हो जाएं प्लीव. वास्तों में टीवी का जो ये कारिकरम है, मैं इसको मद्धबर्देश की प्रुस के लिए बहुत ही गौरवशाली मानता हूं। और बहुत आभार ब्यक्त करता हूं, कोई तो मिला तारीफ करने वाला है. कोई जैसे हम जब भी आप जाओं जहां, अभी गारवार साब, दुवे साब, और सभी पुलिस अत्कारिया, नौर्देवी और सजुनों, हमारे देश में नेगिट प्रद आजाएं, नकालात्म क विचार जादा हैं। और इसलिए पुलिस का सबसे जादा जो अगर ड्यूटी करता है, तो वो हमारा छोटा कर्मचारी पुलिस का कारश्टी मेल है, जो एक डंडे पाद पूरे गुंडों को ठीक कर देता है, बाकी अतकारी तो आफिस में बैठके काम करते हैं, तो मौके पर कौन मरता है? मौके पराता करूँगा ईटी मेल से की कली नगी बार कारे अचारी अनलियो बार को भी है इसके कारण भी हमारे अपराद बढ़ रहे हैं तो मेरा सुझाव है लेकिन जो आज आप काम किया है मेरे दस सार दस बार जीतने के बाद आज पहली बार किसी एटीवी की मीडिया ने जो सम्मान पुरुष के किया है उसके लिए मैं आपको बहुत-बहुत बधाई देता और कहता है हर साल करो ना आप बिल्कुल सर और मैं चाहूंगे बीटीवी के लिए ज़रा जोरदार तालिए ये जो है ये सेना से भी ज्यादा मेहतून ये तो रोज लड़ते हैं हमारे गुंडों से बदमाशों से जुवारियों से सट्टे वाजों से और कभी-कभी हमसे भ लेकर मुझे पुलिसे शिकायदी मैं तीस-चाली साल तक वरोज दल में रहा पुलिस ने जब में अन्दोरन किया है बड़े सम्मान तो आईए आपको गरफतार के जाता है आगे वाली जीप में आप बैठिये नंबर वन की सीट पे और मैं आगे वाली सीट पे बैठके बै माद परदेश की पुलिस के बारे में दो शद भी कड़वे माद परदेश की विदान साह में ने रहे चाहे मुझे नेता पर तपक्षू या अन्दकारी मेरे से और आज मुझे मुझे बड़ी खुशी है कि मैं जे हो में बनाया है मुखमान तुई ने अब मैं चाहूंगा की अद्रक्षता में हमारे जो एक्सपीरियंस जूरी मेंबर्स हैं हो जाएं और गौर जी का साथ देने के लिए अगेन में स्टीज पे बुलाना चाहूंगी मिस्टर पुरिशोत्तम अगरवाल जी को सब प्लीज कम उन्द स्टीज जगदीश चंद्रा जी हमारे बीच में मौजूद है मैं चाहूंगी ज़रा जोरदार तालिया हो जाएं उनके लिए भी जगदीश चंद्रा जी से मैं कुछ पूछना भी चाहूंगी सर ये जो हमारे पुलिस डिपार्टमेंट है पुलिस ऑफिसर्स हैं इनको एंकरच करने का और इनको और ज़्यादा मोटिवेट करने का इनको सम्मान करने का ये आईडिया कैसे आया और ये जो हमारी एक्स्प आप सबका मैं एटीव परिवार के और से यहां हरदिक स्वागत करता हूँ, खास करके कारकम के अद्यक्षता कर रहे हैं, कारकम के स्पोंसर का और थोड़ी देर में मुख्यमंतरी जी भी यहां आ रहे हैं, जहां तक मेरिटोरियस और जहां बाज पुली सफरों को समानित करन है, इस इस नेशनल आइडिया, हम आर्मी में लोगों को समानित करते हैं, पुलिस में लोगों को समानित करते हैं, सरकार समानित करती है, गवनतंत्र दिवस और स्वाधिनता दिवस पर समान मिलते हैं, और उससे हटके पुलिस पदक और राश्पती पदक भी जहां बाज ल उसको सम्मानित करने किसी शंकला को ETV परिवार ने आगे बढ़ाया है और आज का ये फंक्षन उसी के एक कड़ी है ऐसे जाबाज और करतवे निष्ट और बहदुर पुलिस अबस्वरों की पहचान के लिए और उनको एक स्थान पर लाने के लिए चैनल ने एक जूरी का उन्हें मैं बधाई देता हूँ मुख्यमंत्री जी के हाथों अद्यक्ष जी के आथों गोड साब के हाथों और स्पंसर साब के हाथों वो सम्मानित होंगे आज मारे बीच में एक अच्छी शुरुवात है और जहां तक मद्यप्रदेश की परंपरा रही है यहां से हमेश पुलिस ने जो टैलेंट है, जो ब्रिलेंस है, उसको आगे बढ़ाने का काम इस सरकार ने, मुख्य मंत्री जी ने और ग्रह मंत्री जी इस काम को कर रहे हैं, मैं इसके लिए उन्हें साधुवाद देता हूं और उन्हें आवहान करता हूं कि ETV के इस अभ्यान में वो भी हमा हुआ है, और आपके हर उस कदम में जिसमें जांबाज आपसरों को सम्मानित करना हो, इन्हें आगे बढ़ाना हो, इनका मनोबल उंचा करना हो, इन्हें प्रेडित करना हो, इन्हें इंस्पायर करना हो, इन्हें इन्थियास्ट करना हो, उन्सब कामों में ये चैनल आपके साथ है धन्यवाद एटीवी हिंदी एन एटीवी उर्दू श्री जग्दीज जी हमारे ओन्रेबल हो मिनिस्टर सो एंड हमारे चेर्मेन अफ अगरवाल ग्रूप मिस्टर प्रुशोतिम अगरवाल का स्वागत करें तो चलिए अवाद सेरिमनी को आगे बढ़ाते हैं चाहे तप्ती धूप हो या जंगल के विशम रास्ते चाहे दुश्मन कितना ही खतरना क्यों नहों इन्वेस्टिगेशन भले ही मुश्किल हो कड़ी महनत और फर्ज की रहा पर अपनी ड्यूटी का सच्छा हक अदा कर हर मिशन को पूरा कर ही लेती है हमारी ये जबास जवान ETV ऐसे ही देजभक्तों को सलाम करती है और इन वीरों के नाम ही है हमारी ये शाम इसी के सांथ चलिए अवार्ट सेरिमनी को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले अवार्ट की कैटिगरी है बेस्ट्रेनर की वो जो फील के लिए सेनानियों को तयार करते हैं इसी ट्रेनिंग से जवानों का भविश्यते होता है अच्छा ट्रेनर एक गाइड की तरहां स्ट अवार्ड फॉर बेस्ट ट्रेनर और इसके नॉमिनीज है श्रीमती मनीशा पाठक, पुलिस अदिक्षक, पुलिस महाविद्याले इंदार, शीद पुषपेंद्र सीहिराथार, उपनिरिक्षक मुरैना, शीद सुधीब गोयनका, डी-एस-पी पुलिस रेडियो ट्रेनिं इसकोल इंदार, अमनीज को स्टेज पे बुलाना चाहूंगे विद रिस्पेक्ट, और अब मैं पुर्शोतम जी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगे कि एन्वलप से वो नाम हमें बताएं, जो इस कैटिगरी के विनर है. बेस्ट टेनर के रूम में, स्रीमती मनीशा पाठक सोनी. मैं चाहूंगी आदर्णिये, होम मिनिस्टर, श्रीबाबुलार गौर जी, उन्हें ममेंटों से सम्मानित करें. और हम विमन प्राउडली ये कह सकते हैं कि फील्ड जो भी हो, हम हर जगे बेस्ट कहा जाते हैं. मनीशा जी तो हमारी विनर हैं, लेकिन जो नॉमिनीज हैं, उनके लिए भी, आप भी हमारे हीरोज हैं, मैं चाहूंगी उनके लिए भी जरा जोरदार तालिया हो जाएं. Thank you, thank you so very much. बढ़ते हैं, next category की और, exemplary service. और इसके लिए, मैं स्टेज पे साथ देने के लिए बुलाना चाहूंगी, Mr. Dilip Gupta. Please come on the stage. Mr. Dilip Gupta, a financial consultant since 2003, has been recognized by CNBC in 2008. And apart from many other accolades, is international speaker in MDRT USA. अब तीन दिगर जब हमारे साथ हैं, तो next category हो जाहिए, वो भी किसी से कम नहीं है. The Award for Exemplary Service और इसके नॉमिनीज हैं, तारे नॉमिनीज को स्टेज पे बुलाना चाहूंगी, प्लीज. जोर्दार तालियों के साथ स्वागत किया जाएं, हमारे नॉमिनीज का. और मैं चाहूंगी, विद्बुके, इंसब का स्वागत किया जाएं. जोर्दार तालिया हो जाएं, हमारे विनर के लिए, हमारे नॉमिनीज भी कड़ी महनत से यहां तक पहुंचे हैं, तो वित रिस्पेक्ट, हम उन्हें भी मोमेंटो देना चाहेंगे, उन्हें भी सम्मान करना चाहेंगे. अब बढ़ते हैं, हमारी नेक्स्ट केटिगरी की और, जो है, फाइट अगेंस्ट क्राइम. और इसके लिए, सबसे पहले मैं स्टीच पे आमंतरित करना चाहूंगी, DGP MP Shrinandan Dubeji जी और उनका साथ देने के लिए मैं स्टीच पे बुलाना चाहूंगी, Amit Mathur, Senior General Manager, Sales and Marketing, ACC Limited. मैं चाहूंगी, आप दोनों प्रीज स्टीच पे आजाएं, और जोरदार तालियों के साथ इनका स्वागत किया जाएं. जुर्म की आहद पर ही उसको जरसे उखाड फेकने की हिम्मत रखती है पुलिस जिनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है नागरिकों की सुरक्षा और जुर्म को मात देना. इसलिए हमारी नेक्स्ट कैटेगरी फाइट अगेंस्ट क्राइम और उसके नॉमनीज हैं और जोरदार तालियों के साथ इनका स्वागत किया जाए जोरदार तालियों से सोगत करिए जोरदार तालियों से सोगत करिये नॉमनीज के लिए भी जरा जोरदार तालियां क्योंकि हमारा फर्ज बरता है उन्हें भी सम्मान देने का काफी कड़ी मेहनत से वो लोग यहां तक पहुंचे हैं थैंक यू सो वरी मच अमिट सर तुबई सर यहां पे सब चाहते हैं कि आप दो शब्द हमारे साथ शेयर करें तो मैं चाहूंगी आपको सुनना काफी ज्यादा पसंद किया जाए गए यहां पे पुलिस की किसी भी रूप में प्रशंसा आप सामानने तर काफी अजीब सा लगता है जब कोई प्रशंसा होती है और वो भी एक मीडिया हाउस की तरफ से तो जब मुझको बताए गया कि यह इस तरह का फंक्शन पहले राइपूर में भी हुआ तो यह लोग को सुनके अच्छा लगा और एक बात अभी कही गई थी कि यह रिकनिशन है उस वर्दी की और मैं इससे पूरी तरह सहमत हूँ पुलिस मूलता एक स्टेट अथारिटी का सिंबल होता है पुलिस की वर्दी भी एक उस कानून का वो प्रतिनी दित्व करता है यह मतलब आदाश परिस्तिती की बात है और यह दिखके अच्छा लगा कि पुलिक रिकनिशन ऐसे कर्मचारियों को मिल रही जो पुलिस में लगातार मेहनत से काम करते हैं और इस समाज में एक कानून व्यवस्ता बनी रहे उसके लिए काम करते हैं वर्ना इस देश में इस सभी को मालूम है कि देश की इंटरनल सिक्यूरिटी की चैलेंज है वो लगातार बना हुआ है बार्डर पे कभी 30 या 40 साल में एक बार लडाई होगी लेकिन जो इंटरनल सिक्यूरिटी और जो अंतरिक दुश्मन है देश के उनसे जो लडाई लगातार बनी रहती है तो उस सब के लिए इस तरह का रिकनिशन पुलिस फोस को यही मिलता है तो ब दन्यवाद भी दूँगा और एक नई पहल करने के लिए जो उन्होंने बहुत अच्छा काम किया इसके लिए मैं पुलिस वबाग की दरफ से उनको अपना धन्यवाद और साथ दूबाद दोनों देना चाहूँगा धन्यवाद तैंक यू सो वरिमिच सर उनका साथ देने क के लिए इस जन्म का उद्देश ना तो कीर्ती ना ही धन है जीवन का असली रस वही पिएगा जो वीरों की भाती अपनी धरा के लिए जिएगा अब बारी है उस कैटिगरी की जो बहादरी की मिसाल पेश करती है मैं बात कर रही हूँ गैलेंटरी अवार्ड की और इसके न नॉमिनीज है श्रीद वासुदेव रावत प्रधन अरक्षक शिवपूरी श्री रतनेश तोमर निरिक्षक शिवपूरी मैं नॉमिनीज को स्टीज पे आमंतरित करना चाहूँगी विद रिस्पेक्ट मैं चाहूँगी ज़रा जोरदार तालिया हो जाए इन सब के लिए बहादरी का पर्चम लहरा कर ये सभी के लिए प्रेना बन गए हैं हमारे गैलंटरी अवार्ड कैटेगरी के विजेता जिनका नाम है सुनील जी से जानना चाहूँगी अवार्ड गोस तो प्रोफेसर आर वासुदेव रावत और दोवे जी से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि उनका अवार्ड देकि सम्मानित किया जाए अवार्ड गोस तो अवार्ड गोस तो प्रोफेसर एंटरी अवार्ड गोस तो प्रोफेस्ट करते जाएंगे मैं चाहूँगी तरह जोरदार तालियां हो जाएंगे रिए इसी के साथ आपको उन ओफिसर से मिलवाते हैं जिन्होंने केस की इन्वेस्टिगेशन तह तक की और सफलता भी हासिल की मैं बात करें हमारे नेक्स्ट कैटेगरी के नॉमिनीज यानि बेस्ट इन्वेस्टिगेशन ओफिसर्स अवार्ड की और इसके नॉमिनीज हैं मैं चाहूंगी की हमारे नॉमिनी प्लीज स्टेज पे आजाएं और जी हां मैं सुशील जी से बस रिक्वेस्ट करने ही वाली थी कि वो हमें हमारे विनर का नाम अनॉंस करके बिताएं कि एवार्ड जाता है मिस्टर विद्याधर पांड़ें कॉंग्रेट भी आपको बहुत और शुक्तामना है अपने टास्क को इमांदारी के साथ पूरा करते हुए बेस्ट इंवेस्टिकेशन को अंजाम दिया है इस कैटिगरी के बेस्ट इंवेस्टिकेशन ऑफिसर ने मैं चाहूंगी उनके लिए जरा जोरदार तालिया हो जाए और हमारे साथ जो नॉमनीज यहां पे मौजोद हैं बहुत ही हाट वर्किंग ओफिसर्स हैं यह भी इनके लिए भी जरा जोरदार तालिया हो जाए थैंक यू सो वर्य मच श्रील जी हम एटीवी एंपी पुलिस अवार्ड्स 2014 के इस अफसर पर पूरे एटीवी परिवार और हमारे सहयोग्यों की तरफ से एंपी के मुख्य मंतरी मानेनिय श्री शिवराज सिंग जी चोहान का अभिनन दन करते हैं थैंक यू सो वर्य मच सर आप अपने बिजिश स्केडल में से हमारे यह निकालते हैं अब मैं अनुरोद करोगी जगदीश चंद्रा जी से टो वेलकम आवर्चीप मिनिस्टर पीसर मैं अनुरेबल चीफ मिनिस्टर सर को वित रिस्पेक्ट स्टीज पे आमंतरित कना चाहूंगी तो से सम्प्यू वोग्स आरनी जग्रीश अंगाजी हमारे पुलिस प्रमुख नंदन दुवेजी एटीवी परिवार सभी वरिष्ट अधिकारीगन सभी नागरेगन बेहनों भाहियो मैं आज दिल से एटीवी को धन्यवाद देना चाहता हूं और बधाई देना चाहता हूं मैंने मीडिया को आलोचना करते हुए देखा था छोटी गलती की भी कई बार मुझे लगता है कि बड़ी सजा मीडिया में बिसेस के पुलिस वालों को मिल जाती है लेकिन दूसरा पहलू भी है सच मुझ में कई बार अपने कर्तव का निर्वाह करते हुए हमारे पुलिस की अधिकारी हों जवान हों अपनी जान पर खेल जाते हैं और मैं तो इसी मधप्रदेश का उधारन देना चाहूंगा आपको यह मधप्रदेश जहां डखेतों का आतंक था एक जमाने में भिंडो, मुरैना हो, सिप्पूरी हो। पूरे अलाके को दस्यू बहन कर दिया कोई बडा गिरोज सेच नहीं है सूची बत और कई जगे तो आमने सामने की मुरेना जैसे जुले को उधारने मुठवेड़े हुई है बड़ी बहातरी से काम किया मैं ये भी कहना चाहूंगा कि नकसल बात को ठेट बाला घाट की सीमा पर ठामने का काम भी अगर किया है तो मदपदेश पुलिस के बहादूर जवानों ने अधिकारियों ने किया है कई बार हमने देखा सिमी जैसे नेट वर्क को तोड़ने का काम भी अगर किया आतंकवादियों के तो मदपदेश पुलिस ने किया है यहां भोपाल में ही फैक्टरी चल रही थी उसका पता लगाना आप राधियों को सजा दिलाना और यह तो मैंने तीन बड़े उदारन आपको दिये इसके अलावा भी जब भी जहां हम रोज देखते हैं अपनी करतव की बलवेदी पर सरवश सुन्योचावर करने को पुलिस के जबान और अधिकारी तयार रहते हैं और ऐसे जो जबान हैं उनका सम्मान होना चाहिए ऐसे जो अधिकारी है समाच को उनका सम्मान करना चाहिए और इसलिए ETV ने यह जो पहल की है वो इस्तित्व है वो वंदनी है वो वास्ता में हमारी पुलिस के साथ भी ने आए है और मैं मानता हूं कि इस पहल से ETV का मतलब मैं मानता हूं समाज का जिम्मेदार और जागरुक नागिरकों का वर्ग जो सोचता है प्रदेश के लिए समाज के लिए देश के लिए सच मुझ मैं धन्यवाद देना चाहूंगा मदप्रदेश की पुलिस ने कई कीरती मान इस्थापित किये और लगातार सफलताएं प्राप्त की है और इसलिए दोनों चीज़ां होनी चाहिए अगर कोई गलती करते हैं तो आलोचना होनी चाहिए उससे इंकार नहीं लेकिन बड़िया काम करता है तो पीड थप थपाने का भी काम होना चाहिए मैं कई बार ये मैसूस करता हूँ कि होली हो हम सब रंगों में सरोबार हो जाते हैं वो तैनात रहते हैं अपने परिवार के साथ धोली नहीं खेल सकते हैं अपने परिवार के साथ दिवाली नहीं बना सकते हैं अपने परिवार के साथ बाकी तिवहारों में सामिल नहीं हो सकते हैं क्योंकि उनकी जवाबदार ही है कि वो जन्ता की हिफाज़त करें सुरक्षा करें और कई वार वो जगते हैं इसलिए हम लोग चैंसर सोते हैं और इसलिए ये जो पक्ष है एक और फिर ऐसी परिस्तितियों में कई वार रहते हैं हमारे कांस्टेविल्स मैं मुखमंत्री के नाते महसूस करता हूं बहुत काम करने की जरुवत हैं सेल इतनी के पनाई का मकान लेके रहना पड़ता है अब उन परिस्तितियों में उन बात आवन में रहके अपने करतव के अंदर वहाजों करते हैं उनका अभी नंदन है और स्वस्त आलोचनाओं का स्वागत है उसलिए ये टीवी ने जो जो रह एक नई निकाली है कि ऐसे अधिकारियो को एंसे जवानों को समानित करने का काम किया जाएगा ये मनोबल बढ़ाएगा देखित और कोई व्यक्ति चाहे नौट लेकिन एक बात तो रहती अच्छा काम करे तो लोग ये तो कहे कि नहीं बहुत अच्छा क्या है अब बुरा हो जाये तो गालियां कम बुरे पे ज्या लिए पहल निश्चित तोर पर कर्तब िश्ण अधिकारियों को और भी प्रेडना देगी, किनि यहां कि हम बेहतर लिए कांधन करता हूं, जहां तक महमत्ति सरकार का सवाल है, इस पोलिस परिवार को भी अपना परिवार ही मानताॉं उनके सुख में उनकेदंग मैं पिछले दुना हमने इलग वक्ति तीस घ्यार जवानों की अलग-अलग भरती है, अलग-अलग सालों में करने का पयास किया। क्योंकि जन संख्या बढ़ती गई जवान बढ़ा ही नहीं पुलिस बढ़ा ही नहीं और बड़ी जन संख्या को उतनी जवान या धिकारी संभाले यह हो नहीं सकता हमने सुविधाय बढ़ाने की भी हमने कौसिस की हॉम गार्ड के जवान जिनको 190 रुपया मिलता था 300 तक हम दे गए प्रती सिन भत्ते पर काम करते हैं तो कुल मिलाक के वो सुविधाय देने की भी आव सकता है लेकिन उसके साथ साथ अच्छा काम करने वालों को प्रोसाहन देने की भी आव सकता है इसलिए जगदीश चंद्रा जी मैं आपका और आपकी पूरी टीम का हिर्दे से स् करेगा इसलिए बहुत स्वागत बहुत बढ़ाया था थैंक यू सो वरी मैं सर फो सच अन वंडर्फुल वर्ड मैं चाहूंगी कि आप यहीं रहें विकेज हमारे ओफिसर आपके हातों से अवार्ड लेना चाह रहे लेकिन उससे पहले जिस इंसान ने मध्यप्रदेश की तस्वीर बदल दी हो उस इंसान के लिए जरा जोरदार तालिया और मैं शेलेंद्र सर्थ से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि मध्यप्रदेश एंथम के साथ वो इस शाम को और यादगार बना दे सुख का दाता सब का साथी शुब का ये संदेश है मा की गोद पिता का आश्रै मेरा मध्यप्रदेश है कविता न्याय वीरता गायन सब कुछ यहां विशेश है विदेश का यह मैं इसका मेरा मध्यप्रदेश है विन्ध्या सल्सा भार नर्मता का जल जिसके पास है यहां ज्ञान विज्ञान का लाका निखा गया इतिहास है विंद्या चल साभाल नर्मता काचल चिसके पास है यहां ग्यान ग्यान कलाका निखा गया इतिहास है वुवर भूमि सखनवन रक्त संपता यहां अशेश है स्वर सौरब सुश्मा से मंदित मेरा मर्ध प्रदेश है शिप्रा में अमरित घद चलका मिला करश्न को ग्यान यहां महा काल को दिलग लगाने मिला हमेवर दान यहां शिप्रा में अम्रित घर छलका मिला ख्रश्न को ग्यान यहाँ महाकाल को दिलक लगाने मिला हमे वर्दान यहाँ कविता नाय वीरता गायन सब कुछ यहाँ विशीश है रिदे देश का यह मैं इसका मेरा मर्थ्य प्रदेश है मेरा मर्थ्य प्रदेश है सुप का दाता सब का साधी चंबल की कलकल से गुझित कथा दान वलिदान की हजराओं में कथा कला की चित्र कुट में राम की भीम बैठी का आद कला का पथर पे अब शेक है अम्रित कुन अमरकंटक में ऐसा मर्थ्य प्रदेश है सुख का दाता सब का साधी सुख का दाता सब का साधी शुप का ये संदेश है मा की गोद पिता का आश्र है मेरा मत्य प्रदेश है मेरा मत्य प्रदेश है मेरा मत्य प्रदेश है मेरा मत्यु प्रदेश है आपका MP, मेरा MP, हम सबका MP, जी हाँ, तो हम बात कर रहे थे हमारी छटी क्याटिग्री की जो है Community Policing Award और मैं उसके nominees जानना चाहूंगी तालियों के साथ मैं चाहूंगे उनका स्वागत किया जाए उन स्टेच मैं रिक्वेस्ट कना चाहूंगी की विनर का नाम आए है Community Policing में Sanjay राठोर, जोर्दार तालियों के साथ आए है Sanjay जे, चुम्राचुलेशन आए है आए है आए है आए है आए है आए है Thank you, thank you so very much Prashodham ji, thanks a lot Thank you सोचिए अगर आप किसी जरूरी काम से कहीं जा रहे हो और रास्ते के ट्राफिक में आप फस जाए तो क्या होगा काम खराब और समय भी व्यर्थ होगा लेकिन रोज बिना किसी देर के अपनी duty को ना सिर्फ पूरा करते हैं बलकि इस बात का भी खयाल रखते हैं कि ट्राफिक व्यवस्ता अच्छे तरीके से चले इसलिए हमारी इस साथवे अवार्ड के हगदार वो होंगे जिनोंने ट्राफिक मैनेजमेंट के कुशलता पूर्वक किया चलिए नज़र डालते हैं इस कैटेगरी के नॉमिनीज पर So may I have the nominees प्लीज? The Award for Traffic Management और इसके नॉमिनीज हैं स्टीज पर बुलाना चाहूंगे हमारे नॉमिनीज को Traffic Management Award, Shri Darsan Singh Ji Congratulations, जूर्दार दाल्यो के साथ हमारे विनर को और साथ एंकरेश किया जाएं और हमारे इस कैटेगरी के नॉमिनीज को भी मोमेंटो के साथ वित रिस्पेक्ट सम्मानित किया जाएं जूर्दार ताल्यां पीस Thank you, thank you so very much Thanks a lot sir, thank you so much हम कह सकते हैं कि यह जो हमारे ओफिसर से इनमें बहुत सारा टैलेंट चुपा हुआ है और ऐसा ही अगला टैलेंट हमारे बीच में अब लेकर आ रहे हैं के जी मक्वाना जी, AD जी जो है मैं चाहूंगी वित रिस्पेक्ट और जोरदार तालियों के साथ उनका स्वागत किया जाए अधरणी मुख्यमंत्री महोद है डीजीप महोद है उपस्तित देवियों सज्जनों यह माननी मुख्यमंत्री जी जो प्रड़ेश को एक हुची उडान देना चाह रहे हैं उसी से मेरा कुछ आपके समक्ष में उनकी जो भावना है थोड़ा सा में गीत के माध्यम से मैं आपके सामने प्रस्तुत करना चाह रहा हूं आचल के तुझे मैं लेके चलूं एक ऐसे गवन के तले जहां गम भी नहों आसों भी नहों बस प्यार ही प्यार पले एक ऐसे गवन के तले जहां गम भी नहों आसों भी नहों बस प्यार ही प्यार पले एक ऐसे गवन के तले सूरज की पहली किरन से आशा क सवेरा जागे चन्दा की किरन से दुल कर गन धोर अधेरा भागे कभी धूप मिले कभी छाव मिले लंबी सी डगर नखले जहां गम भी नहों आसों भी नहों बस प्यार ही प्यार पले एक ऐसे गवन के तले एक ऐसे गवन के तले एक ऐसे गवन के तले Thank you, thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you so very much. काफी ज्यादा तैलन्ट चुपा हुआ है. क्या बात है? अब मैं सुशील अगरवाल जी को इस्टीज पर बुलाना चाहूंगी to say few words. Pradesh के यसस्वी मुख्ध मत्री माननी शिवरा सिंग जी चुहान. हमारे आधरनिये शिरी पुर्शुत्म अगरवाल जी, डीजीप नंदन दुबे जी, मेरे भाई मीनी राज मोदी जी. मद्ध प्रदेश ETV ने जो मद्ध प्रदेश पुलिस एवार्ड एक कारिकर्म रखा है. मुझे ऐसा लगता है कि ETV ने जो काम किया है, प्रदेश की कोई भी मीडिया एजनसी इतना अच्छा कारे नहीं करती. पुलिस के लिए ये कारे करना उनके, उनका मोटिविशन बढाता है. उनको और कारे करने की प्रणा देता है. मैं ये मानता हूँ कि पुलिस सुरक्षा के लिए होती है, और हमारे आसपास के माहौल और हमारी सुरक्षा को वो करती है. हम आम नागरिक के नाते पुलिस के साथ कदम से कदम बिनाकर चलें उनको सहयोग करें और उनके कारेों में हम उनके साथ रहें तो शायद समाज में एक अच्छा माहोल बनेगा और पुलिस अपना कारे बहुत अच्छी ज़रां से कर पाएगी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ ETV को जिसने मद्यप्रदेश के पुलिस को एक प्लेटफार्म दिया, एक कदम आगे बढ़ाने का मौका दिया, आगे भी वो इस तरह करते रहें, मद्यप्रदेश में नहीं, हिंदुस्तान के हर पुलिस वाले को वो इस तरह से अवाड दे मैं चाहूंगी स्टीच पर, to say few words, मैं चाहूंगी जूर्दार तालियों के साथ, इनका स्वागत किया जाए। बातें बहुत हो गई है और बड़े ब्यस्ततम समय से सीम सब यह बैठे होई हैं तो मैं जादा तो वक नहीं लूँगा, मेरा जो एक परसनल एक्सपिरियंस रहा है, मेरी सुरू से जो सोच रही है, वो कम से कम पुलिस डपार्टमेंट के लिए बहुत अची रही है, और मे बात करते हैं कि हमारी अपेच्छाएं जादा होती है, हमारी अपेच्छाएं गवर्मेंट से, हमारी अपेच्छाएं मुहले से, हमारी अपेच्छाएं परोस से, हमारी अपेच्छाएं से, लेकिन हम कही नगहीं बहुल जाते हैं कि यह सिस्टम भी हमसे बना हुआ है, जि कि अलोचना है और यह तो मुझे थोड़ा कम समझ में आता है निगेटिव मेरी लाइफ में कभी रहा नहीं है निगेटिव सब तो मैं मानता नहीं हूँ लेकिन जहां तक है कि क्या हमारे आज पास जब भी कोई अपराद या होता है या होने की आशंगा होती है तो क्या हम कभी पुलिस को ख़बर करते हैं यह हम अपनी जिम्मेदारी कभी कमी समझते है तो मुझे लगता है हमें अपनी जिम्मेदारियों को समझने की आवशकता है पुलिस को समझने की आवशकता है डिपार्टमेंट को समझने की आवशकता है तो सुधार हमेशा होगा, बढ़िया होगा, बहुत बढ़िया होगा, और हमारा प्रुदेश तो तरक्की में है ही. As in financial person, एक बार कभी, जब हम बाहर होते हैं या या युएस में होते हैं, तो एक बात आती है कि हमारे country में कुल 3.5% taxpayers है या 5-6% pen card holder है. तो मेरी एक appeal है, यहां से साइद मीडिया के थ्रूप पहुँच सके कि हर आदमी अपना pen card जरूर दर्ज करें, अपना pen card जरूर बनुए है और अपनी return जरूर भरे और अपने taxes को जरूर भरे, उससे हमारा देश भी मजबूत होगा और हमारा प्रदेश भी मजबूत होगा और बागी जीज़, एक request है में और अपने अच्छी बात कर दी आपने, और मीडिया ये बात बिलकुल पहुच लगता है और एटीवी मजबुदेश का है तो मैं ये भी जाहूँगा कि कम से कम मजबुदेश हमारा नंबर वन हो एक दिन पैन कार्ड रिजिस्टर्ड और टैक्सपेर्स के मामले में, तो बहुत बढ़ी होगा, और बहुत बढ़ी होगा, और बहुत बढ़ी थैंक्स अब मैं भुलाना चाहूंगी प्रवीन दताजी को असोसीट एडिटर हिंदी और अर्दू चैनल मैं चाहूंगी जरा जोरदार तालियों के सांथ स्वागत किया जाए प्रवीन दताजी का सभी उपस्तित सज्जनों को मेरा भार्दिक नमस्कार यूं तो रोजाना में दास्ताने जुर्म नाम के प्रोग्राम के जरीया आप लोगों से अक्सर मेल जोल रखता हूं, मुलाकात रखता हूं, लेकिन ETV MP Police Awards से तीन बज़े से खास रिष्टा हैं, एक जगदीश चंदर जी का इनिशेटिव, दूसरा दास्ता ने जुर्म की एंकरिंग करते हुए एक TV का जर्नलिस्ट होते हुए पुलिस के पक्ष को समझना और जनता की पीड़ा दोनों को सामने रखना, उससे एक पुलिस डिपार्टमेंट और जनता के साथ बड़ा जीव सा, लेकिन बेहत सुखद रिष्टा बना है, और तीसरा, मैं एक पूर्व पुलिस अधिकारी की संतान हूं, तो मैं जो पुलिस की पीड़ा है, उसको व्यक्तिगत तोर पे जानता हूं, जैसे म पुलिको मुझे दिखे हूं, इस पूरे कारिकरम का जो सबसे बड़ा उदेश्य है, वो है जनता और पुलिस के बीच दूरियां कम करना, अगर ये अवार्ड अपने इस प्रयास में सफल रहते हैं, तो निश्चित तोर पर ये सफलता होगी, न केवल ETV की, बलकि उन स्प पुलिको मुझे दिखे हैं, उनका धन्यवाद करूँगा कि आप लोगों ने ऐसे कारिकरम में सहभागिता निभाई और अभी पुर्शोत्तम अगरवाल जी ने कहा कि वो इस कारिकरम से जोड़े रहना चाहेंगे, सच मानी अगरवाल साब इस से जो होसला है वो दोगना ह हो जाता है और इस कारिकरम को और अच्छा करने की प्रेड़ना मिलती है, मैं आप सभी का धन्यवाद देता हूँ कि आप सब यहाँ पधारे, इस कारिकरम का हिस्सा बने, हमारा उत्साह वर्दन किया, निश्चत तोर पर अगली बार ये कारिकरम मध्यपदेश में भी होग इसे हम राजिस्थान, उत्तरपदेश सब जगे लेके जाएंगे, लेकिन मैं सच कहता हूँ जो आज पुलिस अधिकारियों की आप परफॉर्मेंस देखी, मुझे डाउट है कि इतने टैलेंटेट पुलिस अधिकारी और दूसरे स्टेट में देखने को मिलेंगे या नही आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद यू ही जुड़े रही है और एटीवी जो समाज को रहा दिखा रहा है उसमें आप लोग भी टॉर्च बियरर बनके हमारे साथ चलें, धन्यवाद थाइड प्रवीन सर्वाद प्रवीन सर्वाद राज की सुरक्षा और अमन को कायम रखने के लिए मध्यप्रदेश पुलिस के जवान हर कोने में अपनी नजर रखते हैं अब बारी हाती है, last award की, और इस award को देने के लिए मैं अगें stage पे बुलाना चाहुआँगी, Honorable Chief Minister Sir, और प्लीज कम अन दे स्टेज और उनका साथ देने के लिए मैं बुलाना चाहुआँगी, Sushalind Kumar जी को, Miniraj Moodi जी को and Dilip Kumar जी को, और बारी आती है इस शाम के आखरी अवार्ड की और एक इस स्पेशल अवार्ड की पुलिस अवार्ड की सारी कैटिगरी ऐसे रियल लाइफ हीरोज को आपके समक्ष लेकर आई हैं जिन्होंने असल जिंदगी में अपने दाइत्व की पूरी तीकप की ही है साथ ही समाच और देश की सेवा की मिसाल भी कायम की है अब वक्त हो गया है कि हम मद्रप्रदेश पुलिस के ऐसे सचे सेवक को सम्मानित करें मैं बात कर रही हूँ लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की दुश्मनों से लड़ने और वक्त आने पर मरने से कौन डरता है कुबत इतनी है कि जान बाजी के सामने मौद भी हार मान ले लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के नॉमनीज हमारे सामने पीश किये जाए मैं बुलाना चाहूँगी स्टीज पे हमारे नॉमनी को पीश जोरदार तालियों के साथ इस आखरी अवार्ड की नॉमनीज को जोरदार तालियों के साथ में स्टीज पे आमन तरीत करना चाहूँगी और हम सब अब जानना चाहते हैं कि हमारी इस कैटिगरी के विनर कौन है लाइफ टाइम अचीवमेंट एवार्ड गोजटू स्री उम्राव सी जोरदार तालियों के साथ हमारे विनर को और ज़द एंकरिच किया जाए और हमारे नॉमनीज का भी हाट वर्क को सलाम करते हैं उनके लिए भी तारियों में कोई गंज़स ही नातीज है हम आपके मों से फिर से कुछ अच्छे ऐसे लवज सुनना चाने हैं जो हमारे पुलिस डिपार्टमेंट के इन पुलिस ऑफिसर्स को और ज्यादा एंकरिच करें तेंगे सच में किसी भी प्रदेश की प्रिगती अगर हम करना चाहते हैं तो पहली सर्थ कानून और व्यवस्ता की इस्थिति लैंड ओडर अगर ठीक होगा तो बागी सब चीजें ठीक चलेंगी और नहीं तो सम्रिद्धी कितनी आ जाए अगर सड़कों पर लोगों का निकलना मुस्किल हो जाए तो लोग कहेंगे बागी कुछ नहीं चाहिए बस केवल सुरक्षा दे दो और यह सुरक्षा देने का काम बखुबी मदप्रदेश की पुलिस हमारी कर रही है एक आरोप कई वाल लगता है कि मदप्रदेश में अपराद बहुत होते हैं मैं इस पस्ट करना चाहूंगा कि अपराद हो की संख्या हमारे हमारे हां मदप्रदेश में इसलिए भी ज़्यादा आंकी जाती है कि हमारे सक्त निर्देश है बीजीपी भी बैठे हैं वरिष्ट अफसर बैठे हैं और मैंने भी ये कहा कि कोई भी आए एफ आई आर तो लिखना ही लिखना है अगर अपराद हों की संख्या कम करना हो तो बड़ा आसान तरीका है एफ आई आर मत लिखो कागई लेकर रख लो अपराद अपने आप कम हो जाएंगे कई लोग ये करते होंगे मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता लेकिन हम लोगों ने तैकिया है कि अगर कोई भी आएगा F.I.R. दर्ज होगी और F.I.R. दर्ज होगी तो कई वार संख्या जादा दिखती है लेकिन हमें उसकी चिंता नहीं है हम ये मानते हैं कि एक अच्छी चीज है मदपनेस पुलिस की कि हर F.I.R. दर्ज करती है फिर जाच करती है और जाच करके जहां कारवाई करना आवसक होता है कारवाई करती है और जाच में अगर मामलब फरजी पाया जाता तो फिर अपने आप लोज हो जाता है उसलिए मैं मदपनेस पुलिस की एक विसेस्ता यह भी मानता हूं कि वह यह नहीं कहते कि लिखो इमत वो कहते है लिखो जरूर जो सारे स्पॉंसर से फिर से रिक्वेस्ट करना जाहूंगी कि स्टेज पर आजाएं फटा ग्रूप फोटोग्राफ और सारे विनर्स भी आरे लिए्स घरूर झारे घरूर हृ।